Hello students, welcome back to my YouTube channel beingconfident. आज हम अपना चैप्टर करेंगे Air and Water. सो हम जानते ही हैं कि Air and Water जो है हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज हैं जो कि, अ, जिनके बिना हमारा सर्वाइवल मुश्किल है। सो, सभी लिविंग थिंग्स को हवा चाहिए होती है और वो कहाँ प्रेजेंट होती है? हर जगह प्रेजेंट होती है और जिसका कोई कलर नहीं होता। सो, अब हम एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे। एटमॉस्फेयर क्या होता है? ब्लैंकेट ऑफ एयर होती है जो कि हमारी, अ, अर्थ को सराउंड करती है। और ये किसकी वजह से प्रेजेंट होती है हमारी अर्थ के around? Gravitational force of earth की हेल्प से। और नेक्स्ट है कि हमारी एटमॉस्फेयर की लेयर्स कितनी हैं। सो ये फाइव लेयर्स होती हैं। अब एटमॉस्फेयर जो है वो किलोमीटर्स तक एक्सटेंड करता है हमारे, अ, अर्थ की सरफेस से ऊपर। सो उसकी पांच लेयर्स हैं। फर्स्ट है हमारे पास ट्रोपोस्फियर। ट्रोपोस्फियर जो है वो हमारे अर्थ के सरफेस से ऊपर होती है और ये लेयर जो है इसमें हमारी, अ, ये हवा जो, अ, मतलब कि इसमें optimum amount of air present होती है हमारी, जो कि हमें फेवरेबल रहती है, मतलब जो हमें चाहिए होती है वो हवा इसमें होती है। और विंड हवा जो है और क्लाउड्स, क्लाउड्स जो है वो भी इसी लेयर में फॉर्म होते हैं। और जो हमारी वेदर में चेंजेस होती हैं वो भी इसकी वजह से ही होती हैं। नेक्स्ट है स्ट्रेटोस्फीयर। ये सेकंड लेयर है हमारी एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर की, जिसमें क्या है जेट प्लेन्स उड़ते हैं और ये क्वाइट मतलब कि ये थोड़ी सी स्टेबल भी रहती हैं। और ये क्या है, इसमें क्या होता है कि जो ओजोन लेयर है हमारी, अ, स्ट्रेटोस्फीयर की जो ऊपर है वो ऑब्जर्व कर लेती है यूवी रेस को जो कि सन से आती हैं और जो स्किन कैंसर कॉज कर सकती हैं हमें। नेक्स्ट है मीजोस्फेयर। मीजोस्फेयर क्या है, हमारी थर्ड लेयर है और ज-, अ, जो क्या करती है, जब हमारे, अ, यूनिवर्स से कोई भी मेट्रॉयड आता है तो वो हमारी अर्थ की सरफेस से ना टकराए, इसलिए क्या करती है मीजोस्फेयर उसे बर्न कर देती है। नेक्स्ट क्या है, थर्मोस्फीयर। ये हमारी फोर्थ, अ, लेयर है जिसमें क्या है कि स्पेस शटल्स घूमते हैं। एक्सोस्फीयर जो कि हमारी अपर मोस्ट लेयर है एटमॉस्फेयर की, जो हमारे कम्युनिकेशन में हेल्प करती है। किसकी वजह से? रेडियोज, मोबाइल्स की वजह से। अब इस एटमॉस्फेयर की इम्पोर्टेंस क्या है? फर्स्ट इम्पोर्टेंस है कि इससे टेम्परेचर सही रहता है हमारी अर्थ पे, जो कि लिविंग बींग्स के लिए सूटेबल रहता है। और सेकंड, ये हमें प्रोटेक्ट करता है सन की हार्मफुल यूवी रेज से। और थर्ड, ये मेट्रॉइड्स मोस्ट मतलब कि ज़्यादातर मेट्रॉइड्स को हमारी अर्थ के सरफेस पे आने नहीं देता। और फोर्थ, ये थाउजेंड किलोमीटर तक एक्सटेंड करता है हमारी अर्थ की सरफेस से ऊपर। नेक्स्ट है हमारे पास कॉम्पोजिशन ऑफ एयर। एयर जो है मिक्सचर होती है गैसेस का, मतलब कि बहुत सारी गैसेस प्रेजेंट होती हैं जो कि हमारे आ, मतलब प्लांट्स, एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होती हैं। सो, वो उनकी क्वांटिटी बताई हुई है। सो सेवेंटी एट परसेंट हमारी एयर में नाइट्रोजन होती है, ट्वेंटी वन परसेंट हमारे पास ऑक्सीजन रहती है और less than one percent, one percent से भी कम जो हमारे पास बाकी गैसेस होती हैं जैसे कि argon, carbon dioxide, krypton etcetera. So और क्या होता है हवा में? वाटर वेपर्स रहते हैं, स्मोक रहती है और डस्ट पार्टिकल्स रहते हैं। नेक्स्ट आ गया नाइट्रोजन। नाइट्रोजन में क्या है कि लिविंग थिंग लिविंग ऑर्गेनिजम्स को नाइट्रोजन डायरेक्टली हवा से नहीं चाहिए होती है। प्लांट्स जो है ये नाइट्रोजन को बैक्टीरिया की हेल्प से लेते हैं जो कि उनकी रूट्स में प्रेजेंट होता है, और एनिमल्स जो हैं वो इस नाइट्रोजन को प्लांट्स की हेल्प से ले लेता है। नाइट्रोजन है जो वो किसी चीज़ की बर्निंग में हेल्प नहीं करता, मतलब कि अगर आग लगानी हो तो अगर नाइट्रोजन प्रेजेंट होगी तो वहाँ पे आग नहीं लगेगी। सो, ये बर्निंग के रेट को रिड्यूस कर देता है। नेक्स्ट आ गई हमारे पास oxygen. Oxygen most important gas है ह्यूमन बींग्स के लिए, क्योंकि वो ब्रीथिंग के लिए इम्पॉर्टेंट रहती है उनके लिए, और ये बर्निंग में भी हेल्प करती है। नेक्स्ट है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ग्रीन प्लांट्स के लिए बहुत एसेंशियल होती है, बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि वो इसी की हेल्प से वो अपना फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कंप्लीट करती हैं। फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस वो होता है जिसमें जो प्लांट्स है वो अपना फूड प्रिपेयर करते हैं। सो सेकंड है कि ये हमारी एटमॉस्फेयर को गर्म करके रखती है। अदर गैसेस जो हैं जैसे कि helium, neon, argon, krypton and hydrogen, वो भी हमारी एयर में प्रेजेंट होती है। आर्गन जो है वो कलरफुल ग्लो जो होती है हमारे बल्ब्स में उसे प्रोड्यूस करने में यूज़ की जाती है, और फ्लोरोसेंट ट्यूब्स जो हैं उन्हें प्रोड्यूस करने में।
नियोन जो है, नियोन यूज़ की जाती है इलेक्ट्रिक बल्ब्स को बनाने के लिए और ग्लो science को। हीलियम जो है वो बलून्स को भरने में यूज़ की जाती है। Weather water vapour water vapour मतलब कि अमाउंट ऑफ वाटर वेपर, जितने वाटर वेपर हमारी हवा में प्रेजेंट होंगे उसे हम बोलेंगे ह्यूमिडिटी। हमारी एयर ह्यूमिड होगी जब ज़्यादा वेपर वाटर वेपर प्रेजेंट होंगे उनमें, और जो ह्यूमिडिटी है जब वो लो होगी तो हमारी हवा ड्राई होगी, और अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी तो वो हमारे लिए अनकंफर्टेबल होगी क्योंकि हमारी स्वेट जो है वो भी इवेपोरेट नहीं हो पाएगी। सो, बाकी का चैप्टर हम अगली वीडियो में करेंगे। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को और लाइक करना वीडियो को। Thank you.